हम लोग को योगी बाबा की सरकार में जितना हम लोग मुसलमान सुरक्षित है, किसी सरकार में हम लोग सुरक्षित नहीं थे सर। और ये लोग जो है, इनके घर गुंडे, बदमाश, मवाली, अच्छे लोग आएंगे कभी नहीं। हम आपको दिखा दे, हमारे इस मोबाइल में जितनी भी है अश्लील फोटो हमारे मोबाइल पे हैं और आदमी के साथ सेक्स करता हुआ फोटो हमारे इस मोबाइल में है हमारे। आपको हम कहें तो क्या ये लोग दूसरा काम नहीं कर सकती हैं? ये ब्लू फिल्में बनाएंगी, सेक्स रैकेट चलाएंगी। तो बताइए कि प्रधान जी पर जो आरोप डाल रही है कि कभी दो लाख कह रही हैं, कभी चार लाख कह रही हैं, और कह रही हैं कि उनके साथ उन्नीस गुंडे हैं, सत्रह गुंडे। यही कहना है सर कि हाथ जोड़ के कह रहे हैं योगी बाबा और हमारी डीएम साहिबा जल्दी न्याय करिए, जल्दी न्याय करिए डीएम साहिबा। भारत माता की जय, भारत माता की जय, योगी बाबा, योगी बाबा।
जय। जय। जिंदाबाद।
पूछिए आप कि उनका जो लड़का है वो किसका है, उसके बाप का नाम क्या है? और सानिया का पूछिए कि सानिया जो नाचती हैं उनके बाप का क्या नाम है, पहले उनसे पूछिए सर। वो मीडिया के सामने नहीं करना भी है, तुम लोग को नहीं छोड़ना चाहती हो तो ये बीचों बीच गांव में हो, हमारे बगल घर के बगल में हो, कोई भी आता है दरवाजा खटखटा देता है, कोई भी आता है सामने पेशाब करने लगता है, तो कितना दिन हम लोग जलील होके इस चीज से कितना दिन जलील होके यही इन लोग को कह रहे हैं। तो ये अपना बस ये प्रधान जी को और प्रधान जी को कर रही है, वो लोग तो पकड़ा गई हैं, हर मुद्दे में पकड़ा गई हैं, हर प्रूफ उन लोग के हम लोग के पास हो गया है। इसके चलते वो लोग अपनी सफाई दे रही है, प्रधान जी पर आरोप लगा रहे हैं। आप पूरे गांव से पूछिए कि प्रधान जी कैसे हैं। किसी ये लोग बोल रही हैं कि हम हम लोग पर अभी आरोप लगाया जा रहा है। ये बताइए कि पहले मुजरा होता था और जो है हम लोग को बढ़िया लोग आते थे, मुजरा सुनते थे, कला देखते थे, चले जाते थे। उस ज़माने में सोशल मीडिया नहीं थी, ना मोबाइल था ना नेट था, और आज के ज़माना में सोशल मीडिया है। अब इन लोग को तो पहले अब नाचने गाने आता नहीं है, पहले लोग पहले के पुरान थे, वो लोग कला करती थी। अब उन्हीं से प्रजाति जो ये लोग हैं, ये लोग कला करती नहीं है सर, ये सिर्फ ब्लू फिल्म बनाती हैं, सेक्स सेक्स रैकेट चलाती हैं और जो है अश्लील फोटो मोबाइलों पर डालती हैं और मीडिया पर डालती हैं। हमारे कहने का मतलब है इन एक जो सानिया है, जो सानिया उर्फ बुलबुल जो है, पहले वो अपना नाच मुजरे का या कला का जो भी अपने सोशल मीडिया पर डाली, उसके उन्हीं के देखे देखे हुए भी लोग जो दूसरी लोग थी वो अपना पूरा हम हमारे पास प्रूफ है, और वो अपनी ब्लू फिल्में डालने लगी लोग उन्हीं के साथ की जो रहने वाली हैं, जो उसके साथ सानिया का सानिया सबकी शागिर्द हैं, सानिया जो है सबकी मेट हैं, जो बुलबुल नाम की है, उर्मिला बाई की लड़की हैं जो सानिया, वो जो है सबकी मेट हैं। वो क्या करने लगी कि पहले जो था मीडिया नहीं था, सोशल मीडिया नहीं थी, आज सोशल मीडिया पर इन लोग का जब कला नहीं चलने लगा तो ये लोग अश्लील फोटो डालने लगी। वो अपना पहले कला की डाली, उनका तो कला का था, हम एक देखे थे और आदमी का भी साथ का है, हमारे पास प्रूफ भी है। लेकिन जो आपको कहिए तो अभी हम आपको दिखा दे, हमारे इस मोबाइल में जितनी भी है अश्लील फोटोएं हमारे मोबाइल पे हैं और आदमी के साथ सेक्स करता हुआ फोटो हमारे इस मोबाइल में है हमारे, आपको हम प्रूफ भी दे देंगे। ये लोग अपनी प्रचार करने लगी सेक्स से और मोबाइल पर सोशल मीडिया पर डालने लगी। उसके बाद गांव के जितने ग्रामीण लोग हैं सब देख देखे। उसके बाद कहीं किसी रिश्तेदारी में या किसी जगह जाते हैं तो कहते हैं, अरे आपके गांव पर पहले नाच मुजरा होता था, अब ये सब भी होने लगा, ये सेक्स रैकेट भी चलने लगा, ये जो है ब्लू फिल्में भी बनाई जा रही हैं आपके गांव पर। हम लोग शर्म के मारे सर नीचा कर लेते हैं सर। उसके बाद हमारे गांव के जितने लोग हैं, हिंदू मुस्लिम जितने लोग हैं, हम लोग कई जाति में हैं। यहाँ पे राय साहब भी हैं, यादव जी भी हैं और राजभर भी जी है और हरजन भी है, कुशवाहा जी लोग भी है। सब लोग प्रधान जी के पास उठकर आए और कहने लगे कि प्रधान जी पहले हम लोग का सर से पानी ऊपर नहीं था, अब सर से पानी ऊपर हो गया प्रधान जी। तो प्रधान जी पूछे क्या बात है, बोलो हमसे बताइए, आप लोग का हम निवारण कर दें। तो प्रधान जी पहले मुजरा होता था आपके मोहल्ले में, आपके बस्ती में, और ये जो है पूरे गांव को नाच रही हैं, गांव के बीच में ये लोग हैं और ये अश्लील फोटो और ब्लू फिल्में बना रही हैं। उसके बाद प्रधान जी हमारा निर्णय लिए, इन लोग को समझाए कि ऐसा ना करो, लेकिन ये लोग कह रही हैं कि हम लोग करेंगे, नहीं करेंगे तो क्या आप हमको खाने को देंगे। अब बताइए, लोग कह रही हैं कि हम बहुत पढ़े लिखे हैं और प-, मीडिया के सामने इतना अच्छा अच्छी बात बतिया रही हैं, पढ़े लिखे हैं तो क्या ये लोग दूसरा काम नहीं कर सकती हैं? ये ब्लू फिल्में बनाएंगी, सेक्स रैकेट चलाएंगी। तो बताइए कि प्रधान जी पर जो आरोप डाल रही है कि कभी दो लाख कह रही हैं, कभी चार लाख कह रही हैं, और कह रही हैं कि उनके साथ उन्नीस गुंडे हैं, सत्रह गुंडे लेकर प्रधान जी चलते हैं। आप किसी जगह पे जाइए, किसी बिरादरी में जाइए, किसी कास्ट में जाइए और पता लगा लीजिए कि प्रधान जी है कैसे। आप मीडिया को आप बोल रही हैं कि जांच, तो ऐसा ही भी हमारा प्रधान का जांच कराइए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा कि हमारे प्रधान जी गलत है कि तुम लोग गलत हो। हमारे पास तो पूरा प्रूफ है, हमने एसडीएम साहब को भी देखा है, एसओ साहब को देखा है, सीओ साहब को इन लोग का आ, सब आ, अपना मोबाइल पर इन लोग का ब्लू फिल्म और जो भी अश्लील गाने और वीडियो है सब देखा है। हम डीएम साहिबा को भी दिए, हम यही डीएम साहिबा से कहेंगे जल्द से जल्द निवारण इसका निकालिए, नहीं तो अब हम लोग का रहना मुश्किल हो गया। और लोग कहते हैं कि हाँ जांच करवाइए, किस चीज़ का जांच करवाए? उन लोग के घर से निकलता है, सात आठ लोग हैं, किसके घर से वो निकल कर बाहर में आता है और गाड़ी से धक्का मार देता है, किसी को बोलबाजी कर देता है। तो ये बताइए कि हम लोग कैसे क्या करेंगे? किसी का दरवाज़ा खटखटाए। सबसे तकलीफ की बात सर हम हम लोग का यही है कि ये लोग रात को आते हैं और दरवाज़ा खटखटाने लगते हैं।
अब बताइए, हम लोग बाहर में कमा रहे हैं, हमारी बीवी घर पे अकेले पड़ी हुई है और ये लोग दरवाज़ा खटखटाने लगते हैं, अरे कहाँ रंडीवन का कौन घर है, ये घर है, आ, नाच गाना वाली का यही घर है, यही पूछने लगते हैं। अब बताइए, हम लोग शर्म के मारे हमारी बीवी जो हमारे कभी रिश्तेदार आ जाते हैं वो क्या सोचेंगे सर? ये बताइए कि हम लोग कितने परेशान हैं, हम लोग इतने दुखी थे सर कि अब लोग हम लोग अपना आत्महात दाह कर लेंगे, हम लोग यहाँ पे गांव छोड़ के चले जाएंगे।
सही बात है।
यही कभी-कभी जी चाहता है सर कि अपने आप को हम लोग गला काट ले सर, इतना हम लोग परेशान है। लेकिन हम लोग का दर्द अभी तक कोई सुना नहीं। अभी जांच का तो जांच चल रहा है, अब जितने दिन तक जांच चले वही हम लोग भी देख रहे हैं सर। हम लोग परेशान बहुत है,
और हमें पूरा उम्मीद है कि हमें न्याय मिलेगा।
हम लोग न्याय का हम लोग हम लोग जान रहे हैं। और लोग बोल रहे हैं कि पहले यहाँ पे योगी बाबा और मोदी बाबा का नारा नहीं, इससे पहले उनको समझदारी नहीं है कि पहले जिसकी जिसकी सरकार रहेगी उसी का ना हम लोग नारा बोलेंगे। पहले योगी बाबा की सरकार नहीं थी तो हम लोग नहीं बोल रहे थे। आज हम लोग योगी बाबा की सरकार है, मोदी बाबा की सरकार है तो हम लोग बोल रहे हैं। हम लोग को योगी बाबा की सरकार में जितना हम लोग मुसलमान सुरक्षित है, किसी सरकार में हम लोग सुरक्षित नहीं थे सर। और ये लोग जो है, इनके घर गुंडे बदमाश मवाली अच्छे लोग आएंगे कभी इन लोग के घर? बेसवाओं के घर, रंडियों के घर कोई अच्छा लोग आएगा? नाच मुजरा अच्छा लोग सुनेगा कि अपने घर रहेगा? किसी का ये बीवी बाल बच्चा छोड़ा देती हैं, आइयो तो अब देह व्यापार करने लगी। इससे हम लोग अपना ये बीड़ा उठाए। पहले कैसे हम लोग उठाए बीड़ा? हम लोग का एक तुलसी राजभर मर गया जब एक बार हम लोग तीस साल पहले इसका उन्नीस सौ तिरासी में हम लोग जब ये जो मुद्दा उठाए इन लोग को बंद करने के लिए, उसमें हमारे पूर्वजों ने किया तो उसमें एक तुलसी राजभर का जान चला गया।
उन्नीस सौ तिरासी में हमारे पूर्वजों ने
एक छोटा मोहल्ला है, उसमें गो, गोलीबारी हुई है, गोलीबारी हुई है, इतना तक हुआ है। हम लोग जो प्रधान रहेगा उसी के पास आएंगे, तो प्रधान सात साल से इन लोग को समझाता रहा, ये लोग नहीं मानती रही। लास्ट में प्रधान अपना मुद्दा जो है कड़ा कर दिया, अपना एक्शन टाइट कर दिया। तो ये आलो आज प्रधान को पहले पहले नहीं ये लोग से रंगदारी मांगता था, पहले ये लोग नहीं बोलती थी। जब से हम लोग बंद करने लगे, जब से इन लोग पर आरोप लगाने लगे, जब लोग हम लोग कुछ करने लगे इन लोग के बारे में, तभी लोग ये लोग आरोप लगा रही हैं।
बंद करने लगे।
उससे पहले ये लोग आरोप नहीं लगा रही थी। उससे पहले हम लोग गुंडा बदमाश नहीं थे, कोई परेशानी इन लोग को नहीं थी। जब बताइए कि हम कब बैन को लगाएंगे, पहले मुजरा करती थी, कला करती थी, हम लोग नहीं बोलते थे। जब ये अश्लील फोटो डालने लगी मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, ये व्हाट्सएप पर डालने लगी, Facebook पर डालने लगी, जो इन लोग के पास आदमी आता है। ये बताइए कि इन लोग के पास आदमी नहीं आता, सेक्स रैकेट नहीं करती, ये हम बिस्तरी नहीं करती, तो ये बताइए कि जो मीडिया के सामने बोल रही हैं सानिया जी, उनसे पूछिए आप कि उनका जो लड़का है वो किसका है, उसके बाप का नाम क्या है, और सानिया के पूछिए कि सानिया जो नाचती हैं उनके बाप का क्या नाम है, पहले उनसे पूछिए सर। वो मीडिया के सामने अच्छी अच्छी बातें कर रही हैं, वो लोग तो पकड़ा गई हैं, हर मुद्दे में पकड़ा गई हैं, हर प्रूफ उन लोग के हम लोग के पास हो गया है। इसके चलते वो लोग अपनी सफाई दे रही है, प्रधान जी पर आरोप लगा रहे हैं। आप पूरे गांव से पूछिए कि प्रधान जी कैसे हैं, किसी साफ सुथरे हैं तभी तो दो, दो बार ले प्रधान है। यही कहना है सर कि हाथ जोड़ के कह रहे हैं योगी बाबा और हमारी डीएम साहिबा जल्दी न्याय करिए, जल्दी न्याय करिए डीएम साहिबा। भारत माता की जय, भारत माता की जय, योगी बाबा योगी बाबा धन्यवाद।
जय, जय, जिंदाबाद, जिंदाबाद।
देखिए ये इनकी बात सही है, यानी कि समाज बदला, सब कुछ बदल गया, तो ये भी चीज़ को बदलना चाहिए। अब ये इनके दादा परदादा जो कि पढ़े पहले पढ़े लिखे नहीं थे, उन लोगों का सिस्टम कुछ और था, उसके हिसाब से सब कुछ चल रहा था। लेकिन अब इनको पास शिक्षा है, ज्ञान है, तो बदलाव होना चाहिए। हमने पुरखों के द्वारा सुना है कि पहले खाने के लिए नहीं था तो गोबर से निकाल के, गोबर धुल के अनाज को खाते थे, लेकिन आज किसी को कह दिया जाए कि गोबर में का अनाज खाएंगे?
तीन सौ का नौकरी करते हैं सर, तीन सौ का नौकरी करते हैं, छह परिवार को हम जिलाते हैं। आ इन लोग को सिर्फ इन लोग को पैसा का हवस है। इन लोग का कहते हैं कि हम अपने भाई और बाप, बाप का तो पहले बातें मत करें, इन लोग का बाप है ये नहीं है। हाँ भाई है, बाप का तो बातें मत करें, इन लोग का किसी का पूछिएगा नाचने गाने का किसी का बाप है ये नहीं है, तो ये कहाँ से बाप की बात करती है? इन लोग को बताइए कि इन लोग का मकान दुकान सब कुछ है। इन लोग पर हम लोग सही बात बोल रहे हैं कि अपना धंधा करो, दूसरा काम करो, इसको छोड़ो, ये पीढ़ियां दर पीढ़ियां मत चलाओ। इस लोग इससे हम लोग का लड़कियों का शादी विवाह परेशानी, लड़कों का शादी आ नहीं करना भी है, तुम लोग को नहीं छोड़ना चाहती हो तो ये बीचों बीच गांव में हो, हमारे बगल घर के बगल में हो, कोई भी आता है दरवाजा खटखटा देता है, कोई भी आता है सामने पेशाब करने लगता है, तो कितना दिन हम लोग जलील होके इस चीज से कितना दिन जल-, जलील होके यही इन लोग को कह रहे हैं।
करना ही तो बाहर करो।
तो ये अपना बस ये प्रधान जी को और प्रधान जी के गुंडे बता रही हैं। इससे पहले हम लोग गुंडे नहीं थे, इससे ब-, पहले हम लोग बदमाश नहीं थे। जब तुम लोग अश्लील कामें करने लगी, ब्लू फिल्में बनाने लगी, तुम लोग सेक्स रैकेट चलाने लगी, तो हम लोग क्या करेंगे? अपना पूरा गांव बदनाम करें? आप पूरे गांव में चले जाइए, इन लोग का विरोध में पूरा आक्रोश है। हम लोग तो ये कह रहे हैं कि हमारे मीडिया के मार्फत से सुन लीजिए, बाहरी लोग अगर आप लोग आते हैं तो हमारे पूरा गांव उग्र है, आप लोग पर कुछ, कुछ भी घटना हो सकती है, इसका हम लोग जिम्मेदार नहीं है।
देखिए अब जो समाज बदल गया, समय बदल गया, तो आप लोग को भी बदलना पड़ेगा। जो पहले की जैसे आज भी उसमें लिप्त होना चाहते हैं, उसमें शामिल होना चाहते हैं, तो वो छोड़ दें, क्योंकि समाज बदल गया है। और सैल्यूट करते हैं इस गांव के लोगों को जो ऐसे अश्लील कामों के लिए ये लोग विरोध कर रहे हैं। अन्यथा हर गांव के लोग तो विरोध भी नहीं करते, चुपचाप देखते रहते हैं और उनके सामने भ्रष्टाचार जैसी घटनाएं हो जाती है और उनके सामने तमाम ऐसी अश्लील घटनाएं हो जाती है, लेकिन कोई कुछ कर नहीं पाता है। लेकिन कम से कम इस गांव के लोग तैयार तो हुए, विरोध तो किए। अब हो सकता है समय आगे बदला बदल जाए और सब कुछ सही सही हो जाए और ये लोग खुले आसमान की तरह आराम से घूमे सर उठा के ऊपर। तो दोस्तों बहुत कुछ कहना था, वीडियो काफी लंबा हो जा रहा है, बस इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।